आज के वीडियो का टॉपिक है send WhatsApp messages to new lead in HubSpot. इस automation में सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने HubSpot CRM के न्यू लीड्स को ऑटोमेटिकली उनके WhatsApp पे interakt की हेल्प से एक WhatsApp मैसेज सेंड कर सकते हैं ऑटोमेटिकली, बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के। इसके लिए हमें ऑटोमेट करना होगा HubSpot को interakt से। ओके, तो क्या होगा, जैसे ही न्यू लीड क्रिएट होगी HubSpot CRM में, तुरंत उस लीड को उसके WhatsApp नंबर पे interakt की हेल्प से एक WhatsApp मैसेज सेंड हो जाएगा। कैसे automation सेट करना है पूरी स्टेप्स बताऊंगा अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड ओपन हो जाने के बाद राइट हैंड साइड में ऑप्शन आएगा क्रिएट वर्कफ्लो का। हमें क्लिक करना है और अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देना है, HubSpot CRM to WhatsApp। मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, मैं चाहता हूं कि मेरे HubSpot CRM में जब भी कोई न्यू लीड ऐड हो वाया फॉर्म सबमिशन, तो ऑटोमेटिकली जो भी उस लीड का नंबर है उसको उसके WhatsApp अकाउंट पे मेरी तरफ से एक WhatsApp मैसेज सेंड हो जाए। ऐसा automation मैं चाहता हूँ। ऐसा ऑटोमेटिकली कराने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले हम चूज़ करेंगे HubSpot CRM को, एंड ट्रिगर इवेंट में चूज़ करेंगे न्यू फॉर्म सबमिशन को। ओके, ये रहा न्यू फॉर्म सबमिशन। देन उसके बाद Pabbly Connect ने वेबहुक URL दिया है जिसको कॉपी करेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर देंगे अपने Pabbly Connect को HubSpot CRM से। तो चलता हूँ मैं HubSpot CRM पे, फॉर्म दिखा देता हूँ। ये वो फॉर्म है मेरा, है ना, लीड फॉर्म, जिसको जब भी कोई फिल करे तो मैं चाहता हूँ कि उस पर्सन को एक मेरी तरफ से मैसेज सेंड हो जाए। ओके, है ना। तो आ जाता हूँ HubSpot CRM पे। तो कनेक्शन बनाने के लिए आपको यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है automation का, आपको इस पर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको क्लिक करना है वर्कफ्लोज पे। तो जैसे ही आप वर्कफ्लोज पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे और चूज़ करना है फ्रॉम स्क्रैच को। ओके, ठीक है। देन ब्लैंक वर्कफ्लो को चूज़ करके आपको क्लिक कर देना है नेक्स्ट पे। ओके, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है यहाँ से सेटअप करना है ट्रिगर को। ओके, तो जैसे हम क्लिक करेंगे सेटअप ट्रिगर्स के ऊपर तो यहाँ पे हमसे कुछ ऑप्शंस हमारे सामने देगा, हमें इनके अंदर से चूज़ कर लेना है फॉर्म सबमिशंस को। ओके, तो क्लिक करेंगे फॉर्म सबमिशंस को और चूज़ कर लेंगे सक्सेसफुली, जैसा कि आप देख रहे हैं कर लिया है हमने सक्सेसफुली। ठीक है, देन उसके बाद यहाँ पे हम आएंगे और एनी फॉर्म सबमिशन को चूज़ कर लेंगे। मीन्स हमारे HubSpot CRM में मौजूद जितने भी फॉर्म्स हैं उनमें से किसी को भी जब पर्सन कोई फिल करे तो ये ट्रिगर रन करे। ओके, या फिर आप कोई पर्टिकुलर फॉर्म फिल करवाने पे automation रन करवाना चाहते हैं तो आप उस फॉर्म को सिलेक्ट कर लेना। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने एक ही फॉर्म क्रिएट किया है, कॉन्टैक्ट फॉर्म, दैट्स वाई उसका ऑप्शन आ रहा है, है ना। अगर मैं चूज़ करूँगा एनी फॉर्म सबमिशन को तो मेरे आ, अंदर HubSpot CRM में जितने भी फॉर्म्स हैं उन सभी को जब भी कोई फिल करेगा तो ये automation रन करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने चूज़ कर लिया है, है ना। यहाँ से हमने एनी पेज चूज़ कर लिया है। उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और अप्लाई फिल्टर पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, अप्लाई फिल्टर पे क्लिक करके हम यहाँ पे जस्ट क्लिक करेंगे सेव पे। ओके, है ना, सेव पे क्लिक कर दिया। सो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा ट्रिगर जो है सेट हो गया है। अब हमें एक्शन सेट करना है, प्लस बटन पे क्लिक किया, है ना, हमें यहाँ से एक्शन के अंदर जो है चूज़ करना है सेंड अ वेबहुक को। क्लिक किया सेंड अ वेबहुक पे और चूज़ कर लिया। देन मेथड हमें यहाँ से चूज़ करनी है पोस्ट। ओके, देन उसके बाद वेबहुक यूआरएल का ऑप्शन आए तो यहाँ पे जो Pabbly Connect ने वेबहुक यूआरएल दी थी उसको कॉपी करके सिंपली हमें यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है। ठीक है, देन ऑथराइजेशन टाइप यहाँ पे आपको नन ही रखना है। ओके, देन उसके बाद आके नीचे हमें क्लिक कर देना है सेव पे। जैसे हम सेव पे क्लिक करेंगे, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे हमारी वेबहुक सेट हो गई है सक्सेसफुली। अब हमें क्लिक करना है रिव्यू एंड पब्लिश पे और ये फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है जिसमें नो लिखा हुआ है, only enroll contacts who meet the trigger criteria after turning the workflow on. Okay, so इसको आप पढ़ लेना, नो करना चाहते हैं यस, तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप इसको नो करना। ठीक है, अब मैं आ जाता हूँ ऊपर और क्लिक करता हूँ टर्न ऑन पे। ओके, यहाँ पे सारी सेटिंग्स ठीक है, क्लिक करेंगे हम टर्न ऑन पे तो वर्क फ्लो इज़ ऑन. जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा वर्क फ्लो ऑन हो गया है। और Pabbly Connect के पास जाता हूं तो यहाँ पे शो हो रहा है waiting for webhook response. Means अभी जब भी मेरे HubSpot CRM में मौजूद किसी भी फॉर्म को कोई पर्सन सबमिट करेगा तो Pabbly Connect उस फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए ये रहा फॉर्म, फिल करके चेक कर लेते हैं। तो मान लीजिए मैं कोई डेमो क्लाइंट नाम का कस्टमर हूँ। ओके, तो मैं अपना यहाँ पे ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ demo client three three at the rate Gmail dot com. ठीक है, ये मेरा ईमेल एड्रेस है, सिंपल है ना, ये मेरा ईमेल एड्रेस है। फर्स्ट नेम है मेरा डेमो और मेरा लास्ट नेम है क्लाइंट। ठीक है, देन जो मेरा फ़ोन नंबर है वो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, जैसा का जैसे कि इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि country code with country code हमें ऐड करना है, नाइन वन ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं नाइन वन के साथ जो है मोबाइल नंबर ऐड कर देता हूँ, है ना।
ओके, तो विद कंट्री कोड मैंने यहाँ पे अपना व्हाट्सएप नंबर ऐड कर दिया है। देन क्लिक करूँगा सबमिट पे, तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं thanks for submitting the form बता रहा है। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स अपने पास कैप्चर की कि नहीं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे सक्सेसफुली रिस्पॉन्स हमें रिसीव्ड हो गया है, है ना, और डिटेल्स हमारे सामने है ना। हम नीचे आ जाते हैं, चेक करते हैं क्या क्या डेटा रिसीव हुआ है। जैसा कि आप देख रहे हैं जो फ़ोन नंबर मैंने यहाँ पे ऐड किया था फॉर्म सबमिट करते वक्त, वो फ़ोन नंबर मेरे सामने है। और नीचे आ जाता हूँ तो बाकी की डिटेल्स भी मुझे मिल जाएंगी। लास्ट नेम जैसा कि आप देख रहे हैं क्लाइंट, ओके, और उसके बाद और नीचे आ जाऊँगा तो मुझे और भी डिटेल्स जो है मिलती जाएंगी, है ना। और नीचे आ जाता हूँ, और नीचे, और नीचे, है ना, फिर से आ गया फ़ोन नंबर। काफ़ी सारा डेटा जो है Pabbly Connect रिसीव करता है, है ना। उसी के अंदर हमारी सारी डिटेल्स भी होती हैं, है ना। तो हम चेक करते जाएंगे। ओके, नीचे लास्ट नेम तो हमें मिल गया, फर्स्ट नेम और हम चेक कर लेते हैं, है ना। और नीचे आ जाता हूँ, ये रहा फर्स्ट नेम हमारे सामने डेमो, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। देन उसके बाद ये रहा लास्ट, फिर से फर्स्ट नेम। देन नीचे आ जाएंगे तो ईमेल एड्रेस हमारे सामने demo client three three at the rate Gmail dot com जो कि हमने फिल किया था, और बाकी की डिटेल्स, है ना। तो इसका मतलब ये है कि कनेक्शन जो है वो एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है HubSpot CRM और Pabbly Connect के बीच में। अब जब भी मेरे HubSpot CRM से रिलेटेड किसी भी फॉर्म को कोई यूज़र फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब मैं चाहता हूं कि जो पर्सन है जो एक new as a new lead create हुए हैं मेरे HubSpot CRM में, जिनका नाम है डेमो क्लाइंट, उन्हें उनके WhatsApp नंबर पे मेरी तरफ से एक WhatsApp मैसेज सेंड हो ऑटोमेटिकली, और हर बार हर पर्सन को सेंड हो जो भी फॉर्म फिल कर रहा है। तो ऐसा हर बार ऑटोमेटिकली कराने के लिए हमें हमारी सेकंड एप्लीकेशन एक्शन एप्लीकेशन में आके चूज़ कर लेना होगा interakt को। interakt की हेल्प से ही हम WhatsApp पे मैसेज सेंड करेंगे। ओके, सर्च किया, चूज़ कर लिया interakt को, देन एक्शन इवेंट पे आएंगे और चूज़ कर लेंगे सेंड WhatsApp टेम्पलेट मैसेज को, क्योंकि एक टेम्पलेट मैसेज हम सेंड करने वाले हैं। देन उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक करके ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करेंगे। एक सीक्रेट की चाहिए हमें कनेक्शन के लिए, हमें यहाँ पे ब्लू कलर में जो interakt अकाउंट लिखा है इस पर क्लिक कर देना है, तो सीधे हम सीक्रेट की पे पहुंच जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं नीचे आपको सीक्रेट की दिख रही है, यहाँ से कॉपी करना सीक्रेट की को और वापस आके अपने सीक्रेट की वाले सेक्शन में पेस्ट करके जस्ट सेव पे क्लिक कर देना, तो आपका कनेक्शन हो जाएगा। लेकिन मेक श्योर करना कि आप अपना अकाउंट पहले लॉगिन करके रखें interakt का, उसी के बाद कनेक्शन बनाना, तभी आप जो है सीक्रेट की वाले पेज पे पहुंच पाएंगे। मैं एक बार कनेक्शन बना चुका हूँ, that's why select existing connection पे क्लिक करके जस्ट सेव पे क्लिक करूँगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा interakt कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कंट्री कोड फ़ोन नंबर को स्किप करते हुए नीचे जो फुल फ़ोन नंबर का ऑप्शन है, यहाँ पे मुझे क्या करना है, जिसको भी मैसेज सेंड करना है उसका फुल नंबर ऐड करना है। जैसा कि नीचे साफ साफ दिया है, इन्हें विद कंट्री कोड जो है फ़ोन नंबर चाहिए, WhatsApp नंबर चाहिए। दैट्स वाई मैंने अपने फॉर्म के अंदर जो है इंस्ट्रक्शंस लगाए थे, हेल्प टेक्स्ट लगाया था कस्टमर्स के लिए जो भी फॉर्म फिल कर रहे हैं उनके लिए, कि आप अपना जो है नंबर, WhatsApp नंबर जो ऐड कर रहे हैं उसमें कंट्री कोड ज़रूर ऐड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे ये कंट्री कोड मांगता है।
तो हमारे पास phone number, last name, first name सब मैं आपको दिखा ही चुका हूँ, ईमेल एड्रेस वगैरह हमें पहले ही मिल चुका है। तो फ़ोन नंबर उसमें से हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिसको हम मैपिंग कहते हैं। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। आपको जस्ट क्लिक करना होगा ब्लैंक फील्ड पे, नीचे ऑप्शन आएगा HubSpot CRM का, जो कि मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन है। क्लिक करूँगा, सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको फाइंड करना है फ़ोन नंबर, तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा फ़ोन। ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसे मैंने सर्च किया फ़ोन तो फ़ोन नंबर मेरे सामने आ गया वैल्यू। ओके, तो क्लिक करके मैंने इसको यहाँ पे ऐड कर दिया। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि जब हम ये automation सेट कर देंगे तो नेक्स्ट टाइम जब कोई अदर पर्सन आके हमारा फॉर्म सबमिट करेगा HubSpot वाला, तो ऑब्वियस सी बात है उस पर्सन का नाम भी अलग होगा, नंबर भी अलग होगा, सारी चीज़ें डिफरेंट होगी। तो उसका जो भी नंबर होगा वो नंबर इस ब्लैंक फील्ड में आके खुद ब खुद ऐड हो जाएगा, क्योंकि ये नंबर मैंने अभी यहाँ पे मैप किया है। तो मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली फिल चेंज होके फिल हो जाता है। That's why mapping is important. तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ वहाँ आपको भी करना कंपलसरी है। तो फुल नंबर मैंने यहाँ ऐड कर दिया, लेकिन इसमें एक चीज़ मिसिंग है, plus sign. Okay, country code तो है, प्लस साइन नहीं है, तो यहाँ पे प्लस साइन मैं ऐड कर देता हूँ। प्लस साइन मैंने मैनुअली इसलिए ऐड किया क्योंकि ये चेंज नहीं होगा, ये सेम रहेगा, नंबर्स चेंज होंगे, दैट्स वाई उनको मैप कर दिया, सिंपल। ठीक है, नीचे आ जाऊंगा, टेम्पलेट कोड नेम। ओके, तो यहाँ पे ये हमसे बोल रहा है कि सर जिस भी टेम्पलेट का आप यूज़ करने वाले हैं इस automation में, उस टेम्पलेट का कोड नेम हमें बता दीजिए। ओके, तो कोड नेम हमें कहाँ से मिल जाएगा, इसके लिए हमें चलना होगा हमारे interakt पे। ओके, तो यहाँ पे मैंने अपनी टेम्पलेट्स की लिस्ट ओपन करके रखी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इनमें से आज मैं इस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ जिसका नाम है new underscore lead. Okay, click करके ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरह की ये टेम्पलेट है। सबसे पहले तो इसका कोड नेम कैसे आपको मिलेगा वो बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना, लिंक पे जाना है, टेम्पलेट के बाद जो स्लैश है उस स्लैश के बाद वाला जो पार्ट है वो पूरा कॉपी करना है जब तक दूसरा स्लैश नहीं आ जाता। देन कॉपी करना है उतने पार्ट को और आना है Pabbly Connect पे, देन अपने टेम्पलेट कोड नेम में पेस्ट कर देना। यही टेम्पलेट कोड नेम है। ओके, है ना, लास्ट स्लैश से लास्ट सेकंड स्लैश के बीच वाला पार्ट। ओके, तो कॉपी करके उसको आपको पेस्ट कर देना है, है ना, वही आपका टेम्पलेट कोड नेम है। तो टेम्पलेट मेरी कुछ इस तरह की है, इसमें मैंने हेडर कुछ भी नहीं रखा है, नन रखा है, मैं कुछ भी ना इमेज ना वीडियो ना डॉक्यूमेंट कुछ सेंड नहीं कर रहा हूँ हेडर में, है ना। बॉडी एसएमएस मैसेज कुछ इस तरह का रहेगा, हेलो, हेलो के बाद करली ब्रैकेट है, क्या है बताऊंगा अभी। Thank you for reaching out to us, we are excited to hear from you and learn more about how we can help you. Our team will be in touch with you shortly to schedule a call and discuss your needs in further details. Please let us know if you have any questions or concern in the meantime. Regards, यहाँ पे कंपनी का नाम और टीम।
एकदम परफेक्ट यहाँ पे मैंने एक जो है टेम्पलेट बना के रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग जैसी टेम्पलेट बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं बताता हूँ ये क्या, ये है वेरिएबल। ओके, कर्ली ब्रैकेट्स में जो वन लिखा है और जो टू लिखा है ये वेरिएबल्स हैं। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी वैल्यूज़ आएंगी वो हर मैसेज में चेंज होंगी। जैसे कि हेलो के बाद आएगा लीड का नाम, जो भी पर्सन है जिसको भी एज अ लीड हमने ऐड किया उसका नाम। ओके, तो जो भी नाम होगा जिस भी पर्सन को हम मैसेज सेंड कर रहे हैं वो हर बार चेंज होगा क्योंकि हर पर्सन का नाम अलग होगा। That's why मैंने इसको वेरिएबल बनाया और बाकी का पार्ट एकदम पूरा सेम टू सेम मैनुअली लिख दिया क्योंकि ये सेम टू सेम रहेगा हर मैसेज में। सिर्फ इतना पार्ट चेंज होगा, पर्सन का नाम चेंज होगा, बाकी पूरा message same to same send होगा हर पर्सन को जो भी फॉर्म सबमिट कर रहा है। तो चलिए चलते हैं वापस अब Pabbly Connect पे और नीचे लैंग्वेज कोड हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। इंग्लिश में है तो यहाँ पे हम लिख देंगे ई एन, है ना, कोड लिख दिया यहाँ पे लैंग्वेज का। हेडर वैल्यू कुछ हम भेज ही नहीं रहे, जैसा कि मैंने बताया नन सेलेक्ट करा, इमेज, वीडियो, डॉक्यूमेंट कुछ भी नहीं भेज रहे हैं। अगर हमने इसमें से कुछ सेलेक्ट किया होता तो यहाँ पे हम उसकी यू आर एल लगा सकते थे, इमेज की, वीडियो की या फिर डॉक्यूमेंट की, जो भी हम सेंड करना चाहते हैं। लेकिन हम भेज ही नहीं रहे, सिंपल टेक्स्ट भेज रहे हैं, that's why इसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे, स्किप करेंगे। अब बॉडी वेरिएबल्स वैल्यूज़, ओके, तो यहाँ पे जो वेरिएबल्स हमने बनाए थे हमारी टेम्पलेट में एक और दो, इन दोनों जगहों पे जो वैल्यूज़ आएंगी वो हमें यहाँ पे पुट करना है। कैसे करना है, है ना, तो फर्स्ट वाला क्या है हमारा, हेलो के बाद आने वाला है किसका नाम, हमारे लीड का नाम, जिसको भी हमने एज अ लीड किया, जिसने फॉर्म सबमिट किया, तो उसका नाम हमें पहले ही मिल चुका है ऊपर, है ना, तो वो नाम हम मैप कर देंगे। यहाँ पे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे, HubSpot CRM पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे नेम। ओके, तो जैसे ही हम नेम सर्च करेंगे तो कई सारा डेटा हमारे सामने आ जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं लास्ट नेम हमारे सामने है और ये रहा फर्स्ट नेम। पहले हम फर्स्ट नेम यहाँ पे मैप कर देते हैं, देन स्पेस देके, या फिर हम फर्स्ट नेम ही रहने देते हैं। ओके, खाली फर्स्ट नेम रहने देते हैं, आप चाहें तो लास्ट नेम भी मैप कर देना, ठीक है। अब क्या करना है, हमें यहाँ पे लगा देना है कॉमा, देन उसके बाद हमें देना है स्पेस। स्पेस देने के बाद हमें सेकंड वाले वेरिएबल में जो वैल्यू आएगी वो पुट कर देना है। ओके, तो यहाँ पे मेरी कंपनी का नाम आएगा, तो कंपनी का नाम मैं मैनुअली लिख देता हूँ Pabbly. ओके, क्यों मैनुअली लिखा, क्योंकि ये सेम रहेगा, है ना, हर प्रोसेस में हर मैसेज में सेम रहेगा, कंपनी का नाम तो चेंज नहीं होगा, सिर्फ जो लीड है उसका नाम चेंज होगा। That's why उसको मैप किया, उसको मैनुअली लिख दिया, ठीक है। अब क्या है, position of C T A button. Okay, तो कॉल टू एक्शन बटन हमने तो लगाया ही नहीं है टेम्पलेट में, जैसा कि आप देख रहे हैं ना, फूटर है, फूटर है, है ना, फूटर तो है, लेकिन हमारे पास बटन कोई हमने नहीं लगाया है नीचे कॉल टू एक्शन वाला, है ना। आ, क्या होता है ये, आप नीचे एक बटन लगा सकते हैं जिसमें आप जिस पे जैसे ही कस्टमर जो यूज़र है जिसको मैसेज सेंड किया उस पर वो जैसे ही क्लिक करेगा तो आप आगे उसको जो है किसी दूसरी लिंक पे रीडायरेक्ट करवा सकते हैं, या फिर आप अब उसको कॉल अपने आप को करने को बोल सकते हैं, उस पर वो जैसे ही क्लिक करेगा तो आपको कॉल लग जाएगा, है ना। तो उस तरह का वो बटन होता है, लेकिन हम इसमें यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, तो इन दोनों को स्किप करते हुए हम क्लिक करेंगे सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूँगा तो ये जो पर्सन है जिनका नाम है, क्या नाम है, जिनका नाम है डेमो, ओके, है ना, डेमो क्लाइंट, है ना, डेमो क्लाइंट को उनके इस व्हाट्सएप अकाउंट पे, इस व्हाट्सएप नंबर पे मेरी तरफ से एक टेस्ट मैसेज जो है सेंड हो जाएगा, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि automation हमारा सेट हो गया। तो डेमो क्लाइंट का जो व्हाट्सएप नंबर है, उनका जो व्हाट्सएप वेब अकाउंट है, मैंने अपने पीसी में ओपन करके रखा है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि यहाँ पे एक टेस्ट मैसेज तुरंत आएगा। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे save and send test request पे, तो यहाँ पे अकाउंट ओपन है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो मैं चलता हूँ वापस और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करने के बाद सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, जैसा कि आप देख रहे हो। तुरंत एक व्हाट्सएप पे मैसेज भी आ गया है, है ना। ओपन करके दिखा देता हूँ, है ना। Hello demo, thank you for reaching out to us. Demo जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ना, we are excited to hear from you and learn more about how we can help you. Our team will be in touch with you shortly to schedule a call and discuss your needs in further details. Please let us know if you have any questions concern in the meantime. Regards Pabbly team. एकदम परफेक्ट यहाँ पे मैसेज मुझे रिसीव हो गया है और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि automation हमारा सेट हो चुका है। अब क्या होगा, वापस आना है हमें Pabbly Connect पर और जस्ट क्लिक कर देना है सेव पे, और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होने वाली है। क्या होगा ऑटोमेटिकली मैं आपको बता देता हूँ अभी, है ना। यहाँ पे जब भी अब हमारे HubSpot CRM के अंदर न्यू फॉर्म सबमिशन होगा, कोई भी पर्सन हमारा फॉर्म सबमिट करेगा HubSpot CRM से रिलेटेड, तो एज अ लीड ऐड हो जाएगा हमारे HubSpot CRM में। देन उस पर्सन को उसके व्हाट्सएप अकाउंट पे हमारी तरफ से एक इस तरह का मैसेज जो है सेंड हो जाएगा। पूरा का पूरा मैसेज एकदम सेम रहेगा, बस चेंज क्या होगा, यहाँ पे नाम, हेलो के बाद जो नाम रहेगा, जिस भी पर्सन को मैसेज सेंड हो रहा है उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा, खुद ब खुद चेंज होता जाएगा वन बाय वन, ठीक है। इस तरह से ये automation रन करेगा और अब हमारे इन्वॉल्वमेंट की इस जो है प्रोसेस में कोई भी ज़रूरत नहीं है, खुद ब खुद सॉफ्टवेयर ये काम करता रहेगा जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है, इंस्टेंटली और ऑटोमेटिकली। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.